हे गाइस नमस्कार, मैं आपका दोस्त अमित। स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आपके प्यार और आपके रिस्पेक्ट के लिए मेरे स्टूडेंट्स तहे दिल से शुक्रिया। गाइस आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे कि जो बच्चे बैचलर ऑफ एजुकेशन एमडीयू से 2023 से 24 के बैच में है, या किसी बच्चे का रीअपीयरमेंट का एग्जाम है, या किसी बच्चे का एडिशनल का एग्जाम है जो फर्स्ट ईयर का बच्चे ने दिया है, तो उस बच्चे का Result कब तक आएगा, यानी कि MDU University अपना बीएड फर्स्ट ईयर का जो Result है वो कब तक निकालेगी, और बहुत सारी कुछ इंपॉर्टेंट बातें इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा अनाउंसमेंट, अगर आपका कोई रिलेटिव, अगर आपका कोई फ्रेंड एमडीयू से बीएड करना चाहता है अपने सेल्फ फाइनेंसिंग कॉलेज से, तो हम और हमारी जो टीम है आपको कैसे एडमिशन लेना है और किस किस कॉलेज में आप एडमिशन ले सकते हैं, उसमें हम और हमारी टीम बहुत अच्छे तरीके से और एक ऑथेंटिकेट तरीके से आप लोगों की हेल्प कर सकते हैं। तो जो नंबर नीचे शो हो रहा है आपका triple nine triple nine six triple nine six zero six zero seven eight five पर जो है हाई का टेक्स्ट करेंगे और उसके बाद सारी जो बीएड की डिटेल है वो आपको पता चल जाएगी। और इसकी जो लास्ट डेट है फॉर्म फिल करने की वो थर्टी ऑफ अगस्त है। तो उससे पहले क्या है, आप लोगों को अपना रजिस्ट्रेशन कराना है और आप लोगों को अपना एडमिशन लेना है। <clears throat> तो गाइस अब मैं छोटी सी जो इंपॉर्टेंट बात आपसे करना चाहता हूँ, सबसे पहले तो आप ये देखिए कि बीएड फर्स्ट ईयर का Result कब तक आएगा। तो गाइज आप लोगों का जो Result है, क्योंकि देखिए आप लोगों के जो प्रैक्टिकल्स हैं वो अगस्त के फर्स्ट वीक तक डेफिनेटली चले हैं और एग्जाम्स आपके बहुत टाइम पहले फिनिश हो गए हैं। तो जब मैंने पिछली लास्ट वीडियो में आप लोगों को बताया था कि हमेशा जो फाइनल सेमेस्टर के या फाइनल ईयर के स्टूडेंट होते हैं किसी भी यूनिवर्सिटी के, उनका Result क्या है कंपैरेटिवली जल्दी आता है जो फर्स्ट और सेकंड किसी अलग सेमेस्टर में या ईयर में जो अपना बीएड कर रहे हैं। तो अब आप लोगों का जैसे सेकंड ईयर का तो ऑलरेडी गाइस Result आ चुका है, अब बीएड फर्स्ट ईयर का जो Result है, जहां तक मेरी इंटरनल सोर्सेज से बात चल रही है और जहां तक मैं अपना क्योस लगा सकता हूं, आपका सितंबर के फर्स्ट वीक तक आप लोगों का जो Result है वो एमडीयू की ऑफिशियल साइट पर www.mdu.ac.in पर जाके आप अपना ऑफिशियल Result जो है वो चेक कर सकते हैं। और ये जो Result है वो डिक्लेयर आपका सितंबर के फर्स्ट वीक में एनी how हो सकता है। अब यहाँ पर बहुत सारे बच्चे ये बोलेंगे कि बाय चांस सर कि मैंने अपना फर्स्ट ईयर में कोई एग्ज़ाम नहीं दिया किसी कारण से या किसी सब्जेक्ट में मेरी रीअपीयरमेंट आ जाती है, तो मैं उसका एग्ज़ाम कब दे सकता हूँ? क्योंकि देखिए जो सेकंड ईयर के जिन बच्चों की रीअपीयरमेंट कंपार्टमेंट वगैरह कुछ भी आई है या बैकलॉग आया है, तो वो बच्चे अपना नवंबर दिसंबर के अंदर आप अपना एग्ज़ाम दे सकते हैं। पर बीएड फर्स्ट ईयर की अगर मैं बात करूं तो उन बच्चों का एग्ज़ाम जो है वो आने वाले टाइम में यानी कि नेक्स्ट ईयर में फर्स्ट ईयर जब सेकंड ईयर के आप लोग अपने एग्ज़ाम देंगे और फर्स्ट ईयर के नए सेशन के बच्चों के जब जो है 2024 वाले बच्चों के पेपर होंगे 2025 के अंदर, तो उस टाइम अपना फर्स्ट ईयर का जो एग्जामिनेशन आपका कोई भी पेंडिंग है, कोई भी बैकलॉग है, वो वाला एग्जाम गाइज आप दे सकते हैं। यहाँ पर ऐसा नहीं है कि आपका एग्जाम हुआ और छः महीने में आपने एग्जाम दे दिया, क्योंकि जो फाइनल सेमेस्टर होता है, जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट होते हैं, उनको कहीं ना कहीं जॉब करनी होती है और वही बच्चे क्या है अपना सबसे पहले एग्जाम देते हैं। तो आपका जो एग्जाम किसी बच्चे का रह जाएगा तो वो नेक्स्ट ईयर 2025 में जून में अपना एग्जाम देगा। अब यहाँ पर बहुत सारे बच्चों को ये भी कंफ्यूजिंग आती है जब आप लोगों का Result आएगा कि सर एमडीयू फर्स्ट ईयर का जो टोटल ओवरऑल जो आ, मतलब कितने का पेपर था और कितने नंबर का फर्स्ट ईयर बनता है। मैंने लास्ट वीडियो में भी आपको बताया था कि 1450 नंबर का ओवरऑल टू ईयर का बीएड का प्रोग्राम बनता है एमडीयू का, जिसमें 700 मार्क्स का तो आपका फर्स्ट ईयर का है और 750 मार्क्स का सेकंड ईयर का है। तो जो फर्स्ट ईयर के जो नंबर आप लोगों के गाइस आते हैं वो 400 नंबर का तो थ्योरी एग्जाम होता है, जिसमें 80 80 मार्क्स के आपके पांच एग्जाम होते हैं और बाकी उन पांच एग्जाम का 20 20 इंटरनली जो है आपका लग जाता है कॉलेज के हिसाब से, और उसके बाद 200 मार्क्स का आपका वाई वाई यानी कि प्रैक्टिकल होता है। तो टोटल फर्स्ट ईयर का कितने में से आप कैलकुलेट करेंगे, 700 में से। अगर आपके जितने भी नंबर हैं आप उसको डिवाइड करेंगे 700 से और मल्टीप्लाई बाय 100, तो आप लोगों की परसेंटेज आ जाएगी। और यही सेकंड ईयर के बच्चे, बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं कि सर हमारी परसेंटेज कैसे बनी, हम लोग कैलकुलेटेड नहीं कर पा रहे। तो 1450 में से जितने भी गाइज आप लोगों को नंबर बने हैं फाइनल ईयर के स्टूडेंट के, उसमें जितने आपने ऑब्टेन किए हैं 1450 से आप उसको क्या डिवाइड कर दो और 100 से मल्टीप्लाई करके जो भी परसेंटेज निकलेगा वो आपका ओवरऑल परसेंटेज होगा। अब यहाँ पर सबसे एक इंपॉर्टेंट बात जो बच्चे और मुझसे पूछते हैं कि सर ये तो बात चलो आपने सारी की सारी बता दी है, अब जिन बच्चों ने अपना फर्स्ट ईयर का Result आ गया है या जिन बच्चों का अपना फर्स्ट ईयर में बैकलॉग आएगा या जो बच्चों ने एग्जाम नहीं दिया, अब दोबारा से उन बच्चों का सी टेट का, एस टेट का, रीट का, यूपी टेट का किसी का भी एग्जाम होता है कि क्या वो बच्चा उस पेपर को दे सकता है? गाइज यकीनी आप सी टेट का कोई भी आपका टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट है, आप अपीयर स्टूडेंट हो और फर्स्ट ईयर का ऑलरेडी आपने एग्जाम दे दिया है, तो डेफिनेटली आप अपना सी टेट का, एस टेट का कोई भी जो आपका पेपर है आप उसको दे सकते हो, उसमें किसी प्रकार की दिक्कत या प्रॉब्लम आप लोगों को नहीं आएगी। तो बिल्कुल घबराना नहीं है गाइज, बहुत अच्छे तरीके से क्या है आप अपना एग्जाम दे सकते हैं। तो गाइज यही वाला जो क्वेश्चन है बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं कि सर Result कब तक आ जाएगा, और आप लोगों की स्टडी भी गाइज अब आगे स्टार्ट हो जाएगी। तो अब जिन बच्चों ने फर्स्ट ईयर में अच्छे नंबर बाई चांस नहीं भी आते तो आप लोगों को मायूस नहीं होना है। फर्स्ट ईयर है, सेकंड ईयर अभी भी आप लोगों के पास है और सेकंड ईयर में बहुत अच्छे नंबर आप लोगों के आएंगे। आपको दिल से मेहनत करनी है और हमारी टीम जो आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और जो नोट्स लेके आती है वो भी बहुत सारे बच्चों के लिए सेकंड ईयर में, फर्स्ट ईयर में बहुत हेल्पफुल रही और सेकंड ईयर के बहुत बच्चों के 75 से 80% हमारे नोट्स जो पढ़ के जो है उनके जो है टोटल परसेंटेज बना है। तो उम्मीद करूंगा कि छोटा सा वीडियो बहुत हेल्पफुल रहा होगा आपके लिए। वीडियो आपको कैसा लगा please like share and comment, और मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में।
तो till then bye take guys, मुस्कुराते रहना। Thank you so much.